नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दीपावली का पावन पर्व कब है, इसका शुभ मुहूर्त किस प्रकार से है और आज की ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण इसलिए भी होगी क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के दो महत्वपूर्ण ऐसे उपाय को बारे में बताने वाला हूं जिनको अगर आप कर लेते हैं दीपावली के किसी भी समय में तो आपके घर में पूरे साल धन दौलत की कमी कभी नहीं होगी, क्योंकि हिंदू धर्म में पर्वों का विशेष, पर्व त्योहारों का विशेष महत्व होता है और माता लक्ष्मी जी जिन पे भी प्रसन्न होती हैं उनके घर धन धान्य और रुपए पैसे की कमी कभी भी नहीं होने देती हैं और स्वयं माँ लक्ष्मी उनके घर में विराजमान होती हैं। ऐसे में यह दो मंत्र आपके लिए विशेष उत्तम फलदायी रहेंगे और आपको दीपावली का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और किस प्रकार से माता लक्ष्मी को प्रसन्न आप कर सकते हैं, अष्टमी तिथि कब रहेगी और कब इसके शुभ मुहूर्त, अमावस्या तिथि, प्रदोष काल का मुहूर्त कब रहेगा, इन सभी के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और दीपावली के दिन वो कौन सी छोटी-छोटी बातें हैं जो कि आप लोगों को ध्यान में रखकर ही कार्य को करना है, तो इन सभी के बारे में बताएंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि ऐसे ही रोजाना आपको यूजफुल जानकारी मिल सके। तो मित्रों, इस बार आपको बता दें कि 24 अक्टूबर और 25 अक्टूबर को मनाया जाएगा दीपावली का पावन पर्व, लेकिन 25 तारीख को अमावस्या तिथि प्रदोष काल से पहले ही समाप्त हो जाती है और 24 अक्टूबर को प्रदोष काल में अमावस्या तिथि मौजूद रहती है और उसी दिन निश्चित काल में ही अमावस्या तिथि रहेगी। इसलिए 24 अक्टूबर को ही सर्वमान्य रूप से पूरे देश में दीपावली का पर्व मनाया जाएगा। ज्योतिष विधि विधान के अनुसार संजोग कुछ ऐसा बन रहा है कि नरक चतुर्दशी, जिसे छोटी दीपावली भी कहा जाता है, वो भी इस दिन यानी कि 24 अक्टूबर को ही मनाया जाएगा। मित्रों, दीपावली पर तिथि का संयोग कुछ इस प्रकार से है। रविवार के दिन त्रयोदशी तिथि शाम छह बजकर चार मिनट तक रहेगी, उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। 24 तारीख को शाम पांच बजकर अट्ठाईस मिनट पर चतुर्दशी तिथि समाप्त होगी और अमावस्या तिथि आरंभ होगी। अमावस्या तिथि 25 तारीख को शाम चार बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। दीपावली का महत्व, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि दीपावली का पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत का त्योहार है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री राम जी ने लंकापति रावण पर विजय प्राप्त की थी और इसी दिन वह चौदह साल का वनवास पूरा करके अयोध्या वापस लौटे थी। भगवान राम के वापस आने की खुशी में यह प्रकाश का पर्व दीपावली को मनाया गया है। कहा जाता है कि जब भगवान श्री राम ने लक्ष्मण और माता सीता अयोध्या वापस आए थे तो उनके स्वागत में लोगों ने दीपक जलाया था। दीपावली मिलन के त्योहार है। इस दिन सभी लोग एक दूसरे के घर आते हैं और मिठाइयों को बांटते हैं। ऐसे में दीपावली का पावन पर्व आपके घर में धन धान्य की कमी को दूर करेगा, रुपए पैसे में बढ़ोतरी करेगा और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा आप लोगों के जीवन में जन्म जन्मांतर तक बनी रहेगी। मित्रों, आप दीपावली के दिन माता लक्ष्मी जी को विशेष रूप से आप पुष्प अर्पित ज़रूर करें और हो सके तो चांदी के सिक्के में लक्ष्मी गणेश जी को आप ज़रूर बनवाकर उस दिन पूजा करें और आप विशेष रूप से माता लक्ष्मी जी के मंत्रों का उच्चारण करें, भगवान गणेश जी के मंत्रों का उच्चारण करें। पूजा के उपरांत आप अपने मन की सारी इच्छाओं को माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी के सामने आप रख दें। ऐसा करने से आप लोगों के जीवन की हर प्रकार की मनोकामनाएँ पूर्ण होंगी। आप जो भी चाहें वह प्राप्त कर सकते हैं और धन धान्य की कमी आपकी दूर होंगी। माता लक्ष्मी जी आप लोगों पर विशेष कृपा बरसाने वाली हैं। तो मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी, जय श्री गणेश अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माँ।